हाई फ्रेंस ये एक बहुती प्यारी सी स्टोरी है छोटे से बच्चे की नन्ही सी जान की प्लीज सुनियेगा हेलो माम मैं आपको मेरी सक्सेस स्टोरी बता रही हूँ जो बिलकुल अभी अभी घटी है सुमन दीदी मैंने आपकी नोवेना मावाली प्रेयर वाला विडियो देखा था अभी राद साड़े बारा के आसपास मेरी दीदी की गुडिया जो की 40 दिन की है अभी अचानक रोने लग गई बहुत तेज रोने लगी मेरी दीदी ने उसे दूद पिलाने के लिए गोद में उठाया बट उसने अचानक आँख बंद कर ली एकदम ठंडी पड़ गई कुछ नहीं बोली वो मेरी दीदी रोने लगी मेरी मम्मी भी मैं भी सब ने सोचा वो अब नहीं रही बट मैं पॉजिटिव रही कि इसको कुछ नहीं हुआ है ये ठीक है मैंने नुवेना मा की प्रात्ना की यूनिवर्स से प्रेक किया अफर्मेशन बोलती रही कि वो ठीक हो गई है मेरी मम्मी पापा उसे डॉक्टर के पास लेके चले गए थे मैं आफर्मेशन बोलती रही कि वो ठीक हो गई घर आ गई है और विज्वलाइज किया कि वो मेरे सामने खेल रही है मैं उसे खिला रही हूँ और मैं डॉक्टर ने बोला वो सांस भूल गई थी एकदम ठीक है अब हम सब डर गई थे माम बट नुवेना माने यूनिवर्स ने सेंट एक्सपडाइटस ने माजिक कर दिया थाइंक्यू सेंट एक्सपडाइटस थाइंक्यू मानुवेना थाइंक्यू उनिवर्स थाइंक्यू सुमंदी थाइंक्यू दियर थाइंक्यू सो मच इतनी प्यारी सी success story share करने के लिए और मैं यही प्रातना यही wish करती हूँ कि वो बच्चा हमेशा स्वास्त रहे, healthy रहे और हाँ, आप सभी के लिए कहना चाहती हूँ कि prayers में powers होती है, बहुत power होती है सच्चे दिल से कीजिएगा और द्रड विश्वास से कीजिए prayers आपको miracles दिखाएंगे जिस तरह से यह miracle हूए और बहुत ही miraculous है ठीक है, एक माही जान सकती है जब उसके बच्चे की सांसे इस तरह से रुख जाए तो उसके लिए दुनिया रुख जाती है तो उसकी दुनिया को वापिस दी है सेंट एक्सपराइटस की prayer ने मानोवेना के miracles ने द्रड विश्वास ने और उसके साथ साथ जब हम strong affirmation देना शुरू करते हैं ध्यान रखिएगा कभी भी life में जब हम मुश्किल दौर में पढ़ जाते हैं एकदम से समझ नहीं आता आप क्या करें situation बहुत कठन लगने लग जाती है उस समय अचानक से हम कोई technique नहीं कर सकते हैं इतना time नहीं होता instant में तो instant में जो सबसे strong है वो यही है कि आप affirmation दीजिए उस परस्तिती से लड़ने के लिए यह strong affirmation देना शुरू कीजिए positive affirmation दीजिए और बिल्कुल द्रड संकल्प के साथ बोलिए कि ऐसा कुछ नहीं होगा कोई negativity होगी ही नहीं अपनी positive affirmation दीजिए सब ठीक होगा life में चीज़ें आसानी से sort out होगी